ग्लोबल मार्केट्स के एक्सपर्ट बग्गा साहब हमारे साथ तैयार हैं। बग्गा साहब, दो चीजों पर फोकस रहेगा, एक तो China और दूसरा जो फेड की कमेंट्री आई है। China कल भी हमने इसकी बात करी थी सर, बट अब Apple के लिए अनुमान लगाया जा रहा है पांच से दस परसेंट इनके फोन सप्लाई में कटौती हो सकती है और ऑफ कोर्स इतनी सारी ग्लोबल प्रोडक्शन कंपनीज का हब पूरा China में है, तो चिंता तो यहां से और बढ़ सकती है सर।
हाँ बिल्कुल दीप, देखिए जो 1989 में तियाननमेन स्क्वायर में जब लास्ट इतने बड़े प्रोटेस्ट हुए थे और जो बहुत रिप्रेस किया गया था उनको बड़ी तेजी से, तब China इतना बड़ा इकोनॉमी नहीं था, दुनिया का दूसरा बड़ा इकोनॉमी नहीं था और दुनिया का फैक्ट्री भी नहीं था। अब China दुनिया का फैक्ट्री है, वहीं से मैन्युफैक्चर होके आते हैं बहुत सारे, 70-80% अमेरिका के गुड्स जैसे हैं, कंज्यूमर गुड्स हैं, वो China से आ रहे हैं। तो इलेक्ट्रॉनिक्स देख लीजिए, बहुत बड़ा एक market शेयर China से आता है सप्लाई चेन्स का, तो बहुत इसका इम्पैक्ट रहता है। तभी कल पूरे ग्लोबल मार्केट्स विचलित हुए जब वीकेंड को ये China में 10 बड़े शहरों में प्रोटेस्ट की खबरें निकली जीरो कोविड के चलते। अब यही विशेषज्ञ यही कह रहे हैं कि जी जिनपिंग ने अपनी जो उनकी स्पीच थी 20वीं नेशनल कांग्रेस में, जहां उनको फिर से उनको थर्ड टाइम फिर से अपॉइंट किया गया, उसमें बहुत क्लियरली उन्होंने जीरो कोविड को सपोर्ट किया था। तो प्रोटेस्ट के सामने तो वो झुकेंगे नहीं, बट ये हो सकता है कि एक आध हफ्ते के बाद थोड़ी नरमी वो लोकल लेवल पे ले आए इस कोविड के बारे में। बट सप्लाई चेन्स पे असर है, और क्योंकि Apple ने ये स्ट्रीट से शेयर कर दिया कि 6 मिलियन या 60 लाख उसके नए फोन आईफोन 14 जो है वो नहीं बन पाएंगे टाइम पे और उतनी उसकी सेल्स गिरेंगी, तो कल हमने देखा Apple के शेयर पे थोड़ा ये रुखावी हुआ, बट ओवरऑल भी इससे सेंटिमेंट कम हुआ। दूसरा इसका सेकंड ऑर्डर इफेक्ट है कमोडिटी प्राइसेस पे, मेटल्स हो गया, आपका ऑयल हो गया, इस सब के ऊपर हमने देखा है कि असर आते हुए चाइनीज स्लो डाउन का।
सर, सिंस आपने यहाँ पर कहा और बहुत वैलिड पॉइंट है, क्योंकि China क्योंकि दुनिया के सबसे बड़े प्रोड्यूसर्स में भी आता है, कंज्यूमर्स में भी आता है, तो जहां कहीं भी यहाँ पर कुछ दिक्कतें दिखती हैं तो तुरंत हम देखते हैं मेटल के प्राइसेस, तेल के प्राइसेस कूल ऑफ हो जाते हैं, और वो हुए भी हैं और बहुत तेजी से हुए। सर मुझे बताइए, अब जो OPEC है, वहाँ से ऐसी अफवाहें, ऐसी अटकलें निकल कर आ रही हैं कि जिस तरह से कच्चे तेल की कीमतों में दबाव आया है thanks to weak Chinese demand, वो एक और राउंड ऑफ उत्पादन कटौती की तरफ विचार कर सकते हैं। आपको लगता है सर ये पॉसिबल है? क्योंकि पहले 20 लाख बैरल का झटका दे चुके हैं जिसमें से आधा ही वो अप्लाई कर पाएंगे, फिर आउटपुट कटौती की बात हो रही है। ये सिर्फ सर हवा हवाई बात है या वाकई में होगा? और अगर होगा तो क्या हमें चिंता करनी चाहिए?
हाँ नेहा जी, बहुत सही सवाल है। और ये चार दिसंबर को OPEC प्लस की बैठक है और Russia के उप विदेश मंत्री भी जा रहे हैं, तेल मंत्री भी जा रहे हैं, सऊदी के तेल मंत्री रहेंगे वहां पे। तो ये बहुत अहम बैठक है चार दिसंबर को और इसकी अहमता और बढ़ती है क्योंकि पांच दिसंबर को यूरोपियन यूनियन के सैंक्शंस लागू होते हैं Russia पे। जो प्राइस कैप की बात जी सेवन और यूरोपियन यूनियन में बात चल रही थी, वहां पे सहमति नहीं हो पा रही, तो पूरा ये हफ्ता है सहमति बनाने का। कुछ देश कह रहे हैं कि बीस डॉलर तक लाइए, यूक्रेन कह रहा है चालीस डॉलर तक लाइए, वहां पे हंगरी जैसे देश कह रहे हैं कि आप नहीं लगा सकते, प्राइस कैप कैसे चलेगा। अब बाकी यूरोपियन यूनियन ये कह रहा है कि यूरोप के जो इंश्योरर्स हैं, और ज्यादातर तेल की जो इंश्योरेंस होती है यूरोपियन यूनियन के इंश्योरेंस से ही होती है, लॉयड्स ऑफ लंदन हो गया जैसे, वैसे बड़े-बड़े स्विस आरी वगैरह हो गए, तो ये इंश्योरेंस नहीं मिलेगी अगर आपके जहाज रशियन तेल का रशियन तेल को ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, अनलेस ये प्राइस कैप के तहत हो। तो ये बहुत ही बड़ा एक चीज है। और जो हमारा अनुमान है कि सौ बड़े टैंकर आपको चाहिए अगर रशियन जितना उनका तेल उत्पादन है कि किसी भी टाइम हाई सीज पे सौ बड़े टैंकर चल रहे हों, तभी Russia का सारा तेल उत्पादन शिप के द्वारा पहुंच सकता है भारत या चीन या और देश जो खरीद रहे हैं। तो ये बहुत अब अहम हो जाएगा कि Russia का कितना कैपेसिटी हर्ट कर सकेंगे यूरोपियन। Russia ने भी कहा है, एक जैसे कजाकिस्तान की जो पाइपलाइन आती है जो दस लाख बैरल दिन के यूरोप को पहुंचाती है, Russia ने कहा है कि हम उसको बंद कर देंगे अगर हमारे ऊपर प्राइस कैप लगाया गया, और यूरोप सीधा Russia का तेल नहीं ले पाएगा या गैस नहीं ले पाएगा, तो काफी मुश्किल होने वाली है अगले हफ्ते। इसमें अगर OPEC इसमें कटौती कर दे, दो चार लाख बैरल की कटौती अनाउंस कर दे, तो सेंटिमेंटली ऑयल market के लिए काफी डिमांड सप्लाई कम करेगा। डिमांड जरूर कम हुई है, बट इससे हो सकता है कि हम देखें कि फ्राइडे तक थोड़े प्राइसेस बढ़ जाएं एंटिसिपेशन में कि शायद OPEC कटौती करेगा। तो बहुत हाई प्रोबेबिलिटी है कि OPEC कुछ कटौती करेगा कि डिमांड कम हो रही है China से। और दूसरा है Russia अपने काउंटर मेजर्स लगाएगा जब 5 दिसंबर को घोषणा हो जाएगी यूरोपियन यूनियन के सैंक्शंस की और प्राइस कैप की। इसमें अच्छी बात यह है कि भारत ने अपना इंडिपेंडेंट रुख रखा है। उन्होंने बहुत क्लियरली कहा है कि अगर चीन खरीद रहा है तो इसमें कोई इशू नहीं है। और जो प्राइस कैप हाईएस्ट लेवल पे बात हो रही है पैंसठ से सत्तर डॉलर की, उससे कम पे आज के दिन में रशियन क्रूड बिक रहा है। तो यूराल जो कोट आता है वो पचपन से साठ का आ रहा है अभी, और पैंसठ से सत्तर की प्राइस कैप है। और वो भी है कि दो हफ्ते अगर आप लगातार इसको खरीदेंगे तभी वो उस पर सैंक्शन लगते हैं। तो अगर आप बीच में उससे कम पे खरीद भी लें तो वो भी दो हफ्ते का टूट जाता है जो कंटिन्यूटी है। तो मुझे नहीं लगता भारत के तेल इंपोर्ट्स पे इसका कुछ असर रहेगा, बट तेल की कीमतें अगले हफ्ते काफी वॉलेटाइल हो सकती हैं। बढ़ने की उम्मीद कम है, बट सप्लाई की कटौती करके कोशिश करेंगे कि कीमतें बढ़ाई जाएं। ये OPEC की कोशिश रहेगी।
OPEC पर नजर है, बट क्लियर बात है कि डिमांड स्लो डाउन आ रहा है और इसलिए आप देख रहे हैं कि किसी भी एक्शन पर उतना बड़ा प्राइस सपोर्ट अब तक तो कच्चे तेल को नहीं मिला है, बट देखते हैं कैसा एक्शन रहेगा।